जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर माह के 7 दिसंबर और 8 दिसंबर के कुंभ राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में आपका करियर कैसा होगा, आपका व्यापार कैसा चलेगा, आपकी नौकरी कैसी रहेगी, आपका पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्थ्य और शिक्षा, सभी के बारे में हम इन दो दिनों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, और पास ही बने बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में आ, कौन सी तिथि है, योग क्या बन रहा है और चंद्रमा की स्थिति कैसी रहेगी और नक्षत्र क्या बन रहे हैं। इन्हीं के आधार पर फिर हम बात करेंगे इन दो दिनों के बारे में। तो दोस्तों, 7 दिसंबर का दिन शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है और रेवती नक्षत्र रहेगा सुबह तक, उसके बाद अश्विनी नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन व्यतिपात नाम का योग बन रहा है और शाम को वरियान नाम का योग बनेगा। ये शनिवार का दिन है और इस दिन दोपहर बाद चंद्रमा मीन राशि से निकलकर मेष राशि में पहुंचेंगे। सूर्य जो है वो वृश्चिक राशि में चल रहे हैं। 8 दिसंबर की बात करते हैं तो 8 दिसंबर शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है सुबह तक, उसके बाद द्वादशी लिखेगी। तो इन दो दिनों में एकादशी तिथि रहने वाली है और 8 दिसंबर को एकादशी तिथि मनाई जाएगी। अश्विनी नक्षत्र रहेगा सुबह तक, उसके बाद भरणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा और इस दिन वरियान नाम का योग बन रहा है। ये रविवार का दिन है, चंद्रमा मेष राशि में है और सूर्य वृश्चिक राशि में है, जिस जो कि ज्येष्ठ नक्षत्र शुरू हो चुका है। तो दोस्तों, ये थी ग्रह नक्षत्रों की बात। अब हम इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि ये जो दो दिन है किस तरह से आपके लिए खास रह सकते हैं और क्या-क्या खास इनमें होने वाला है, किस तरह से आप इन दो दिनों का फायदा भी, लाभ भी कमा सकते हैं। तो दोस्तों, दोनों ही दिन की यदि हम बात करें तो दोनों ही दिन एकादशी है, यानी 7 से 8 तारीख की सुबह तक एकादशी तिथि है। और ये जो मार्गशीर्ष माह में एकादशी आती है इसको मोक्षदा एकादशी कहते हैं और ये जो है बेहद खास एकादशी मानी जाती है। हालांकि एकादशी तिथि बेहद खास होती है, लेकिन जो मोक्षदा एकादशी होती है इसे पितरों के मोक्ष के लिए माना जाता है। इस दिन व्रत करने का प्रावधान होता है और इस दिन जो व्रत करता है उस व्रत रखने से पूर्वजों के लिए स्वर्ग के रास्ते खुल जाते हैं और साथ ही आपके लिए बहुत शुभ फल देने वाली होती है। तो इस दिन आप भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करें। भगवत गीता का जो जन्म है वो भगवान श्री कृष्ण के मुख से हुआ था और इसी दिन ये मोक्षदा एकादशी जाने मानी जाती है और गीता जयंती का भी इसी दिन माना जाता है। यानी ये जो दिन है गीता जयंती का दिन है, मोक्षदा एकादशी का दिन है। इस दिन गीता का जो सार लिखा गया था वो था, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण एकादशी के दिन है। तो इस दिन का आप बेहद लाभ उठा सकते हैं और कैसे उठा सकते हैं ये हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे। पहले इन दो दिनों के राशिफल के बारे में जान लेते हैं। चंद्रमा की स्थिति की यदि बात करें तो चंद्रमा 7 दिसंबर दोपहर तक आपके दूसरे भाव में होंगे, उसके बाद तीसरे भाव में चले जाएंगे, मेष राशि में चले जाएंगे। तीसरा भाव पराक्रम का भाव, छोटे भाई बहनों का भाव होता है। तो यहाँ चंद्रमा की स्थिति अच्छी बनी हुई है और आपके लिए इस समय पराक्रम बढ़ने वाला रहेगा, यानी आपका पराक्रम देखने लायक होगा, आप बेहद उत्साही भी रहेंगे। आज ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने विचारों को दूसरों के सामने स्पष्टता से व्यक्त करें और इस समय आपके जो विचारों में जो महत्वपूर्ण बातें होंगी वो लोगों को बेहद पसंद आने वाली हैं। लेकिन साथ ही आपको कुछ ऐसे लोगों से संभल कर रहना होगा, अपने आसपास के ऐसे लोगों से जो आपकी बातों का गलत मतलब निकालते हैं, जो आपकी बातों को उल्टे तरीके से लेते हैं। तो ऐसे लोगों से थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। आपके सहकर्मी आज आपसे खुश रहेंगे और आपकी इच्छा शक्ति आज बढ़ेगी, आपका दृढ़ निश्चय आप बढ़ेगा और सबका ध्यान आप पर हो सकता है। साथ ही कुछ लोग पीठ पीछे कोई साजिश रख सकते हैं, तो उनसे सावधान रहना है। आपके खिलाफ उठाए गए छोटे मोटे गलत कदम शायद आपको इस समय बेईमानी लग सकते हैं और लगने भी चाहिए, तो ऐसे लोगों से आपको बचकर रहना है। आज अपने परिवार की तरफ से आपको किसी सदस्य का सहयोग प्राप्त हो सकता है और ये सहयोग आर्थिक रूप से मिल सकता है, जो आपको बेहद सुकून भी पहुंचाएगा। यदि आप किसी रिश्तेदार से आपने कुछ पैसा लिया हुआ है तो वो आपको इसे चुकाने के लिए थोड़ा समय दे सकता है और ये भी कह सकता है कि आप इस पैसे को भूल जाइए या फिर जब आपके पास हो जब आप दे सकते हैं। तो इस तरह की जो सहायता आपको मिलेगी अपने रिश्तेदारों के तरफ से, अगर आपने पैसा लिया हुआ है तो आपको उनका कृतज्ञ ज़रूर रहना चाहिए, यानी उनको आपको धन्यवाद ज़रूर कहना चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ होगी ये आपके लिए बेहद रिलीफ वाली चीज़ होगी। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो आप अपने इस प्रोजेक्ट को तय सीमा से पहले पूरा कर पाएंगे, जो आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। और इस समय आप राजनीति के क्षेत्र से यदि जुड़े हुए हैं तो राजनीति के राजनीति के क्षेत्र में इन दो दिनों में आप अच्छा कर पाएंगे। आपका जो कार्य होगा वो देखने लायक होगा। मानसिक रूप से आप खुद को स्वस्थ महसूस करेंगे और जब आप मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे तो दिन को आप आराम से गुजार सकते हैं। आप इस समय कुछ ऐसी खुशी का अनुभव भी कर सकते हैं जो आपके दिल को सुकून देने वाली होगी, आपको संतुष्टि देने वाली होगी और ये खुशी आपके जीवन साथी से जुड़ी हुई हो सकती है। हो सकता है आ, कोई शुभ कह सकते हैं मंगल समारोह आपके परिवार में हो, तो ऐसी ही कुछ खुशी की बात हो सकती है जो आपके लिए दिन को बेहतर बनाएगी। प्रेम संबंध, विवाह संबंध, पारिवारिक जीवन की बात करें तो आज आप किसी ऐसे दोस्त से मिलेंगे जिससे आप काफ़ी लंबे समय से मिलना चाहते थे और कुछ नए दोस्त भी आज आप बना सकते हैं। इनसे परिचय बढ़ाने के लिए आप कुछ समय इनके साथ बिताएं तो अच्छा होगा। आप पाएंगे कि ये व्यक्ति आपके लिए अच्छे हैं और इन व्यक्तियों से आपको लंबा रिश्ता निभाना चाहिए, क्योंकि कुछ जो रिश्ते होते हैं, कुछ जो व्यक्ति मिलते हैं वो आपके जीवन में बड़ा महत्व रखते हैं, अच्छी राय देने वाले होते हैं, समय पर अच्छा मशवरा देने वाले होते हैं, जो आपके जीवन में एक काफ़ी अहमियत रखते हैं। तो ऐसे लोगों से आपको हमेशा बनाकर रखनी चाहिए। ये लोग समय समय पर आपके काम भी आ सकते हैं। प्रेम जीवन के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, कोई ऐसी बड़ी परेशानी दिखाई नहीं दे रही है और वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा। आज आप अपने साथी की भावनाओं को समझेंगे। आज आपका साथी आपसे दिल खोल कर बातें भी करेगा और अपनी बातों को शेयर भी करेगा, जिससे आपको बेहद खुशी होगी। तो अपने साथी की इस खुशी में आपको खुश होना है और अपने साथी के साथ अधिक समय बिताना है। हो सकता है परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो जिससे परिवार में जो वातावरण है वो बड़ा ही सुख में रहेगा। तो माता-पिता का साथ भी आपको मिलेगा और पूरे परिवार का साथ आपको मिलेगा। छोटे भाई बहन आज आपसे बेहद खुश रहेंगे और आपके साथ समय भी बिताएंगे, जिनसे बातें करके आपको बेहद अच्छा रहेगा। ऐसा भी हो सकता है काफ़ी दिनों से आपने साथ बैठकर बातें ना की हो, साथ बैठकर कुछ विचारों को साझा ना किया हो, तो ये वक्त हो सकता है कि आप सभी लोग एक साथ बैठे हों और अपनी बातों को साझा कर रहे हों, जिसका आप लुत्फ उठा सकते हैं। तो ऐसा माहौल होता है तो उसका पूरा लुत्फ आप उठाएं, क्योंकि ऐसा समय कभी-कभी आता है। अब बात करते हैं विद्यार्थियों के बारे में, शिक्षा के बारे में। तो शिक्षा की दृष्टि से आज का दिन अच्छा रहेगा। एक तो चंद्रमा की स्थिति अच्छी है और चंद्रमा पराक्रम भाव में बैठे हैं, तो आज जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत अच्छा दिन रहेगा। आज आपका पराक्रम भी अच्छा होगा, आज आपकी पढ़ाई करने की गति भी अच्छी होगी, आज आप फोकस कर पाएंगे अपनी पढ़ाई पर और यही फोकस आपको आगे चलकर सफलता दिला सकता है। एग्जाम टाइम चल रहा है, आपको वैसे भी अच्छे से पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए ताकि आप आगे बढ़ सकें और कुछ अच्छा आप कर सकें। तो आज का दिन आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा, तो इस दिन का पूरा फ़ायदा उठाएं। जब ऐसा दिन आपको मिले कि आपका मन पढ़ाई में लगा हुआ है, आप अच्छे से फोकस कर पा रहे हैं, तो ऐसे समय का आपको पूरा लाभ उठाना चाहिए। ऐसे समय का लाभ उठाकर आप आगे बढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। तो आज जिन लोगों को बीपी की समस्या है उनके लिए अच्छा समय है। आज आपको सकारात्मक परिणाम नजर आएंगे, आशा की किरण दिखेगी, पुरानी बीमारियां ठीक होने लगेंगी। तो अपने खान पान पर ध्यान दें, तले भुने से दूर रहें, समय पर एक्सरसाइज करें तो आपके लिए ये समय अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं ये जो मोक्षदा एकादशी है ये किस तरह अच्छे है। तो दोस्तों, अब मोक्षदा एकादशी के दिन अगर आप व्रत, एकादशी का व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छा ये बात है, क्योंकि इस दिन व्रत रखने से पितरों की आत्मा को मोक्ष पहुंचता है। और ये व्रत जो है, अगर आप व्रत नहीं रखते हैं तो भी आप इस दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करें। पूजा के लिए धूप, दीप और तुलसी से भगवान विष्णु और कृष्ण की पूजा आप करें और पूजा के बाद आरती करके प्रसाद आप बांटें। इसके बाद मोक्षदा एकादशी की कथा आप पढ़ें या फिर सुनें। हम आपको कथा दूसरी वीडियो में दे देंगे, तो आप उसे इस दिन ज़रूर सुनें और अपने पितरों का तर्पण आज आप ज़रूर करें, क्योंकि आज के दिन पितरों का तर्पण करने से पितृ शांत होते हैं और आपको सुखी जीवन का आशीर्वाद देते हैं। दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।